हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो सके उनको हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं बहुत ही अच्छी खबर के साथ। अच्छी खबर मतलब क्या कि अमेरिकन बाज़ार बहुत अच्छा चल रहा है, डेढ़ परसेंट की दमदार तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। कल से जो तेज़ी यहाँ पे स्टार्ट हुई थी सेकेंड हाफ में पॉवेल जी के कमेंट्री के बाद, जहाँ पे उन्होंने कुछ नेगेटिव कमेंट्री यहाँ पे नहीं दी, उसके बाद तो आज भी हम यहाँ पे कह सकते हैं अमेरिकन बाजार में यहाँ पे दिवाली हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है डेढ़ परसेंट की तेज़ी। ऑब्वियसली मैं वीडियो बना रहा हूँ तभी की स्थिति है, मार्केट है, होने के लिए तो कुछ भी हो सकता है, बट चलिए फिंगर क्रॉस रखेंगे। अभी तक जो परफॉर्मेंस देखने को मिला है मतलब बहुत ही शानदार गैप अप एंड उसके बाद अभी तक हायर हाई बनते ही जा रहा है। यहाँ पे मतलब मैं अभी भी वीडियो बना रहा हूँ वो उसका एकदम टॉप लेवल देखने को मिल रहा है, 477 पॉइंट की तेज़ी नज़र आ रही है। सिमिलर वे nasdaq की भी बात करें तो डेढ़ परसेंट की अच्छी तेज़ी नज़र यहाँ पे आ रही है। सो अगर अमेरिकन बाज़ार ऐसे खुश रहते हैं तो दुनिया भर के बाज़ार भी खुश रहते हैं, ठीक है। तो कल हम एक्सपेक्ट करेंगे कि अगर अमेरिकन बाज़ार ऐसे ही चले, ऐसी ही क्लोजिंग रही तो शायद से हमारा बाज़ार भी अच्छे करे करके। ये कोई गारंटी नहीं होती, मैंने बहुत बार आप लोगों को ये चीज़ें सिखाई है। मार्केट बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर्स के चलते चलता है, बट येस एक अनुमान लग जाता है कि चलो ये इतना अच्छा कर रहे तो शायद से कल हमारे बाज़ार भी अच्छा कर दे, एटलीस्ट गैप अप अच्छा हो सके, देख लेते क्या होता है करके। बट हमारे एडीआर्स की बात करें तो इन्फोसिस का एडीआर सवा परसेंट के आसपास तेज़ है, आईसीआईसीआई बैंक का एडीआर डेढ़ परसेंट की तेज़ी, एचडीएफसी बैंक की बात करें तो सवा दो परसेंट की तेज़ी, विप्रो की बात करें तो सवा परसेंट की तेज़ी है, एंड डॉक्टर रेड्डीज़ की अगर हम लोग बात करें तो डेढ़ परसेंट की गिरावट फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। मतलब सिर्फ डॉक्टर रेड्डीज़ को छोड़कर बाकी सभी के सभी हरे निशान में अच्छा दमदार परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट दोस्तों आ जाते हैं यहाँ पे bitcoin के ऊपर। ऑब्वियसली bitcoin bitcoin में हम लोग कभी भी निवेश यहाँ पे करते तो है नहीं, ठीक है, क्योंकि कोई अंडरलाइंग असेट नहीं है। भागेगा तो ऑब्वियसली अच्छा लगेगा कि क्यों निवेश नहीं किया करके, गिरेगा तो समझ में नहीं आएगा कि क्यों गिर रहा है करके, बस ऐसी ही चीज़ें ऊपर नीचे यहाँ पे होती रहती है। सो फिलहाल हम कह सकते हैं कि bitcoin अभी साढ़े चार परसेंट आज तो गिरा है, बट फिलहाल महीने भर में बहुत अच्छा किया, छः महीने में वापस कमबैक करते हुए देखने को मिला है। हाँ, जहाँ से वो गिरा था अभी तक बहुत लंबी पारी उसको वापस कमबैक करने में लगेगी, बट क्यों भागेगा क्यों नहीं भागेगा ये सारी चीज़ें पता नहीं चलती है, ठीक है। जैसे मैंने कहा आपको अपना लक आजमाना है तो ऐसे चीज़ों में आप एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो, ठीक है। बाकी अगर देखा गया लॉजिक के हिसाब से तो चीज़ें इतनी कुछ वर्क करती यहाँ पे नहीं है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो मामा अर्थ का आईपीओ की अगर हम लोग बात करें तो शुरुआत एकदम ख़राब हुई थी, बट फाइनली अगर हम कहें आज के दिन तो यहाँ पे ज़बरदस्त ओवर सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिल चुका है। लगभग साढ़े सात गुना हम लोग को ये सब्सक्राइब होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। नो डाउट सब्सक्राइब होना, ओवर सब्सक्राइब होना इसका अर्थ ये नहीं कि जो इसका जीएमपी चल रहा है उसमें सुधार आ जाए। जीएमपी अभी भी देखा गया तो ओके ओके ठीक ठाक ही यहाँ पे चल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो ज्यूरिच insurance की बात करें जो कि हमारे शेयर बाजार में तो लिस्टेड नहीं है, बट विदेश में ये कंपनी देखने को मिल जाती है। तो इन्होंने क्या किया, यस, जो कोटक जनरल insurance है उसमें 51% का स्टेक उन्होंने खरीद लिया है। तो दुनिया की इधर उधर की खबरें थोड़ी बहुत आपको पता होनी चाहिए। कितने में खरीदा है, लगभग 4000 करोड़ के आसपास ये डील हम लोग को कंप्लीट होते हुए देखने को मिल चुकी है।
Angel One की बात करें, इनके नंबर तो अच्छे आए थे, बट यस नंबर के बाद स्टॉक ने शुरुआत अच्छी की थी, फिर उसके बाद ज़बरदस्त यहाँ पे गिरा था। ठीक है, ये चीज़ें चलती रहती हैं एंड उसके बाद जिन्होंने बेचा होगा वो शायद से पछता रहे होंगे कि लगातार स्टॉक भागते ही जा रहा है, भागते ही जा रहा है। एनीवेज ये चीज़ें चलती रहती हैं। सो Angel One से रिलेटेड खबर क्या है, तो उन्होंने एक यहाँ पे एक्वायर किया है एक कंपनी को, हम कह सकते हैं लर्निंग ऐप से जुड़ी हुई है। ठीक है, डी स्ट्रीट फाइनेंस टीम की अगर हम लोग बात करें तो इसी से रिलेटेड यहाँ पे थम्सअप मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो ये कुछ छोटी मोटी खबरें यहाँ पे चलती रहती है। फिनो पेमेंट बैंक की बात करें, हाल ही में ये लिस्ट हुआ था, सवा चार परसेंट की ज़बरदस्त गिरावट, मतलब इतने पॉजिटिव बाजार में लगातार गिरावट क्यों? क्योंकि इनके नंबर यहाँ पे आए थे, नंबर बाजार को इतने कुछ खास नहीं लगे, इसी चीज़ के चलते हम लोग को ये गिरावट देखने को यहाँ पे मिली। वैसे तो ओवरऑल परफॉर्मेंस ठीक देखने को मिला था। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो एप्पल, येस आईफोन की बात करें, एप्पल की बात करें तो पहले तो एप्पल की जब भी बात होती थी तो भारत देश हमारे इंडिया की बात करें तो इसका जिक्र नहीं होता था, बट अभी की अगर हम बात करें तो यस एप्पल का भी यहाँ पे जब भी जिक्र होता है, हमारे भारत देश का भी जिक्र होता है, बिकॉज अभी आने वाले समय में एप्पल का आईफोन 17 का जो डेवलपमेंट प्रोसेस जो रहने वाला है वो हमारे भारत देश में इसकी शुरुआत होने वाली है लेट 24 में, मतलब ये साल तो ख़त्म हो ही गया, अगले साल के ही एंड में यहाँ पे शुरुआत हो सकती है। ये पॉइंट फिलहाल तो सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब हम कह सकते हैं दोस्तों, जो बोलते हैं ना कि ग्लोबल लेवल पे जो परफॉर्मेंस चल रहा है भारत देश का, बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इसी चीज़ के चलते जो बड़े-बड़े ब्रांड्स रहते हैं ना, जिस भी देश में जाते हैं ना दोस्तों, हाँ तो पूरे ग्लोबल ग्लोब की अगर हम लोग बात करें, दुनिया की बात करें तो उस कंट्री का नाम होता है। तो यही चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को मिल रही है। तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी इसके चलते थोड़ा बहुत अच्छे खासा इंपैक्ट पड़ते हुए देखने को मिल जाता है। इन्फीबीम एवेन्यूज़ की बात करें, कंपनी में तो कोई दम नहीं है, ट्रेडिंग वाला स्टॉक इतना भागा कि ऑब्वियसली रिजल्ट का सिलसिला है एंड रिजल्ट यहाँ पे आ चुके हैं, तो इसी चल के चलते तेज़ी देखने को मिली, रिजल्ट में अच्छी जंप देखने को मिली है। बट येस इन्वेस्टमेंट के हिसाब से देखा गया तो कंपनी ने अभी तक वेल डिस्ट्रक्शन के हिसाब से ही काम किया है, कोई खास परफॉर्मेंस दिया नहीं है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें जॉबलेस क्लेम का डेटा हम लोग विदेश में तो ज़रूर देखते रहते हैं, बट हमारे भारत देश की भी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो ये भी डेटा बहुत ही चिंताजनक है, क्योंकि इंडिया का जो जॉबलेस रेट का जो डेटा है लगातार लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि सी एम आई ई के रिपोर्ट में हम लोग को देखने को मिल चुका है। अगर हम लोग बात करें हमारे इधर का अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो मतलब पिछले दो साल में एकदम हाईएस्ट लेवल पे जाते हुए देखने को मिल चुका है। एंड खास करके जो जॉबलेस डेटा है वो हम लोग को रूरल एरिया में लगातार बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। अगर मैं परसेंटेज के टर्म में बात करूँ तो सितंबर में यही डेटा सेवन परसेंट के आसपास था, जो कि नेक्स्ट मंथ में टेन परसेंट को क्रॉस करते हुए देखने को मिल रहा है। तो देखिए जो चीज़ अच्छी है वो अच्छी है, जो बुरी है वो बुरी है। तो ऑब्वियसली अनएम्प्लॉयमेंट इस प्रकार से लगातार बढ़ते रहना ये डेफिनेटली अच्छी बात यहाँ पे नहीं होती। खास करके हम लोग को इतना आगे बढ़ना है उस हिसाब से अगर देखा गया तो बिजनेसेस इतने अच्छे खासे ग्रो हो रहे हैं, कंपनीज अगर ग्रो हो रही है तो अनएम्प्लॉयमेंट एक्चुअल में यहाँ पे कंपैरेटिवली थोड़ा थोड़ा करके कम यहाँ पे होना चाहिए। तो ज़रूर सरकार ने इसके ऊपर यहाँ पे अच्छी तरीके से फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। एंड खास करके रूरल एरिया में हम लोग को ज़्यादा दिक्कतें देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर मैं रूरल एरिया के यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट की बात करूँ तो टेन पॉइंट एट टू मतलब नियर बाय इलेवन परसेंट देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जो कि एक टाइम पे छः परसेंट के आसपास था, आज इलेवन परसेंट मतलब छः का डबल बारह होता है तो उसी के और ये बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अर्बन रेट की बात करें तो हम लोग को थोड़ा ईजी होते हुए देखने को मिल चुका है आठ, साढ़े आठ के आसपास। तो ज़रूर इन ऐसी चीज़ें रहती है दोस्तों, इसके ऊपर भी वर्क करना उतना ही इक्वली इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो अदानी ग्रुप, तो कोई ना कोई अपडेट आता रहता है। तो अदानी ग्रुप से रिलेटेड कौन सी कंपनी, अदानी ग्रीन के ऊपर आप चाहो तो फोकस रख सकते हो। तो कौन सी खबर यहाँ पे सामने आ रही है, तो दोस्तों अदानी ग्रीन यहाँ पे बातचीत करते हुए देखने को मिल रहा है कि लगभग 1.8 बिलियन डॉलर का लोन वे उठाने वाले हैं। ठीक है, 1.8 बिलियन डॉलर मतलब ऑलमोस्ट दो बिलियन डॉलर, 8 बिलियन डॉलर मतलब कितना होता है, लगभग 8000 करोड़। ठीक है, 8000 करोड़ से ज़्यादा ही होता है, अभी डॉलर तो 83 क्रॉस कर गया, बट चलो 8000 करोड़ एंड डबल कर दे तो लगभग पंद्रह सोलह मतलब साढ़े सोलह हज़ार करोड़ के आसपास इतना बड़ा लोन उठाने का ये बातचीत यहाँ पे कर रहे हैं। सो डेफिनेटली उठा पाएंगे नहीं उठा पाएंगे वो देखने वाली बात होगी। ऑब्वियसली रिपोर्ट के जरिए खबर सामने आती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड फिलहाल देखा गया तो लेंडर कौन होगा, तो डीएस बैंक की नाम सामने आ रहा है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड का नाम आ रहा है, बार्कलेस का नाम यहाँ पे सामने आ रहा है। ठीक है, तो चेक कर लेंगे कि क्या इनसे या क्या इनको यहाँ पे पैसा मिलता है भी या नहीं। ठीक है, एंड अगर यहाँ पे मिल जाता है तो हम लोग डेफिनेटली यहाँ पे कह सकते हैं ये साल ख़त्म होते होते मतलब दिसंबर के पहले अगर इनको या, ये लोन अगर सिक्योर्ड कर लेते हैं तो हम कह सकते हैं कि करेंसी टर्म में अदानी ग्रुप ये हम कह सकते हैं कि एशिया का सबसे ज़्यादा बड़ा लोन लेने वाला ग्रुप भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम इनके लिए कौन सा था? यस, बहुत सारे इनके ऊपर अलग-अलग एलिगेशंस लगे थे, रेपुटेशन भी ख़राब करने की कोशिश की गई थी। ठीक है, अलग-अलग रिपोर्ट्स आते रहते हैं, बट फिर भी इन्होंने जो अंबुजा सीमेंट से रिलेटेड एंड एसीसी सीमेंट से रिलेटेड जो रीफाइनेंसिंग उनको चाहिए था 3.5 बिलियन डॉलर का जो लोन था रीफाइनेंसिंग, वो उन्होंने सक्सेसफुली अचीव कर लिया है। ठीक है, तो ये भी शायद से वो सक्सेसफुली अचीव कर ही लेंगे, ऐसा होप तो बाजार यहाँ पे करके चल सकता है। तो ज़रूर आप चाहो तो इस चीज़ के चलते अदानी ग्रीन को रडार के ऊपर रख सकते हो। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे आज के दिन ड्यूरिंग द मार्केट एक स्टॉक जबरदस्त क्रैश यहाँ पे हो गया, 6-7% के आसपास की गिरावट है। कंपनी का नाम है दीपक फर्टिलाइजर। सो रीजन क्या है, कंपनी के नंबर ड्यूरिंग द मार्केट आ गए एंड एक्चुअल में नंबर कंपनी के यस खराब ही देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं एंड अलग से बाजार ने जो पिटाई की वो तो अलग से भी हम लोग को देखने को मिल चुका है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों Indian energy exchange, yes I E X की बात करें तो ये जो स्टॉक था आप देख सकते हो कुछ महीनों पहले एक रिपोर्ट के जरिए खबरें आई थी, उसके बाद गिर गया, क्रैश हो गया, उसके बाद एक ही रेंज में देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एनीवेज आज के दिन की बात करें IEX के Q2 के नंबर देखने को मिले एंड Q2 के नंबर की अगर हम लोग बात करें तो अच्छे नंबर देखने को यहाँ पे मिले। नेट प्रॉफिट में भी 21% की जंप है, नियर बाय 90 सीआर के आसपास कितना है, बट एक्चुअल में 86 करोड़ के आसपास ये डेटा हम लोग को जाते हुए देखने को मिल चुका है। एंड अनुमान के हिसाब से भी देखा गया तो थोड़ा बेटर ही परफॉर्मेंस इस कंपनी ने यहाँ पे दिखाया है। बट इसके लिए अगर देखा गया तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम कौन सा है, यस जो अनसर्टेनिटी वाला खबर है कि सरकार की ओर से क्या खबर आएगी या नहीं आएगी, क्योंकि अगर वो खबर आ जाती है तो इस कंपनी की जो एक मोनोपोली यहाँ पे हम लोग को क्रिएट होते हुए देखने को मिली थी, वो मोनोपोली हम लोग को डिस्टर्ब होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। ठीक है, प्राइस डिस्कवरी से रिलेटेड तो वो आएगा नहीं आएगा, कब आएगा, वो देखने वाली बात है। एंड जिस दिन वो खबर अगर आ जाती है तो आने वाले नंबर्स भी इनके इंपैक्ट होंगे, तो ये भी एक देखने वाली बात है। तो इसी की राह हर कोई यहाँ पे कर रहा है, तो ये एक पॉइंट भी हम लोग को पता होना चाहिए। Then F S D S activities की बात करें तो डी आप देख सकते हैं आज के दिन भी 1300-1400 करोड़ का रफली माल लेकर जा चुके हैं, बट एफ का मूड अभी भी खराब ही देखने को मिल रहा है, लगातार बिकवाली अभी भी उनकी जारी है, ठीक है। सो यहाँ पे हम कह सकते हैं डी के चलते मतलब जितना वो बेचते हैं उतना इक्वली वो बाइंग यहाँ पे करते हैं एंड थोड़ा बाकी का सेंटीमेंट भी पॉजिटिव होते हुए देखने को मिल जाता है, अदर प्लेयर भी जुड़ जाते हैं, तो इसके चलते हमारे बाजार में भी अच्छी तेज़ी देखने को मिल ही जाती है। तो चलिए जाते जाते अमेरिकन बाजार के दर्शन कर लेते हैं, क्या 500 पॉइंट क्रॉस किया तो आप देख सकते हैं, ये देखिए लगभग डेढ़ परसेंट मतलब 496 ऑलमोस्ट 500 को टच करने के लिए यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। मतलब माहौल तो बहुत ही पॉजिटिव है। अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, ये मैं वीडियो बना रहा हूँ तभी तक की स्थिति है, हो सकता है कुछ यहाँ पे रिवर्सल भी आ जाए, ये चीज़ें चलती रहती है, कॉमन सेंस वाली बात है यहाँ पे। बट फिलहाल हम कह सकते हैं एक माहौल पॉजिटिव बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। मतलब हम कह सकते हैं पॉवेल जी का कुछ ना बोलना, नेगेटिव ना बोलना, ये कितना पावरफुल होता है। देखिए अगले आने वाले एफओएमसी की बैठक में भी और उसके बीच में भी जब भी जब भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस रहेगा, कमेंट्री रहेगी, हम लोग यही प्रे करेंगे कि पॉवेल जी कुछ ना ही बोले एंड अगर बोले तो थोड़ा बहुत पॉजिटिव ही बोले, नेगेटिव ना बोले तो ही अच्छा रहेगा बाज़ार के लिए और हम सब के लिए, यही हम लोग आशा करेंगे, ठीक है। तो हम कह सकते हैं आज के दिन भी अमेरिकन बाज़ार ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहा है, तो कल के दिन शायद से हमारे बाज़ार में भी अच्छा परफॉर्मेंस हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो ठीक है, देख लेंगे कल क्या होता है, बट फिलहाल अभी की बात करें तो जितना इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे कवर कर ले। वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।